भारत को 15 अगस्त 1947 की राद 12 बजे ही क्यूं स्वतंत्रता मिली हर साल 15 अगस्त के दिन पूरा भारत स्वतंत्रता दिवस मनाता है लेकिन कभी सोचा है कि इस दिन में क्या खास बात की जो हमें 15 अगस्त 1947 को राद 12 बजे ही स्वतंत्रता मिली एक-एक करके इस सवाल का जवाब भूंडने की कोशिश करते हैं पहला सवाल 1947 ही क्यों गांधी जी के जनांदोलन से देश की जनता आजादी के लिए जागरुख हो गई थी वहीं दूसरी तरफ सुभाष चंद्र बोस की आजाद हिंद फौज की गतिविधियों ने अंग्रेज शासन की नाक में दम कर रखा था 1945 में द्वितिय विश्व युद्ध के खत्म होने के समय पर अंग्रेजों की आर्थिक हालत बद से बदतर हो गई थी दूसरे देशों की बात छोड़ दो वो अपने देश पर शासन करने में ही असमर्थ हो गए थे वहीं 1945 के ब्रिटिश चुनावों में लेबर पार्टी की जीतने आजादी के द्वार खोल दिये थे फरवरी 1947 में लाड माउंट पैटन को भारत का आखरी वाइसराय चुना गया जिन पर व्यवस्थित तरीके से भारत को स्वतंतरता दिलाने का कार्यभार था शुरूआती योजना के अनुसार भारत को जून 1948 में आजादी मिलने का प्रावधान था वाइसराय बनने के तुरंट बाद लाड माउंट पैटन की भारतिय निताओं से बात शुरू हो गई थी लेकिन ये इतना भी आसान नहीं था जिन्ना और नहरू के बीच बंटवारे को लेकर पहले से ही रसाक्षी चल रही थी जिन्ना ने अलग देश बनाने की मांग रख दी थी जिसकी वजह से भारत के कई क्षेत्रों में साम्प्रदाइक जगडे शुरू हो गए थे मांग पैटन ने इसकी अपेक्षा नहीं की थी और इससे पहले की हालात और बिगड़ते आजादी 1948 की जगए 1947 में ही देने की बात ते हो गई दूसरा सवाल 15 अगस्त ही क्यों? लाड मांट पैटन 15 अगस्त की तारीक को शुब मानते थे क्योंकि द्वितिय विश्व युद्ध के समय 15 अगस्त 1945 को जापानी आर्मी ने आत्मसमर्पन किया था और उस समय लाड मांट पैटन अलाइट फोसे इसके कमांडर थे तीसरा सवाल रात के बारह बजे ही क्यों? जब लाड मांट पैटन ने आजादी मिलने की तारीक 3 जून 1948 से 15 अगस्त 1947 कर दी तो देश के जियोतिशियों में खलबली मच गई उनके अनुसार ये तारीक अमंगल और अपवित्र थी लाड मांट पैटन को दूसरी तारीके भी सुझाई गई थी, लेकिन वो 15 अगस्त को ही लेकर अडिक थे खेर, इसके बाद जो तिशियों ने एक उपाय निकाला उन्होंने 14 और 15 अगस्त की रात 12 बजे का समय तै किया क्योंकि अंग्रेजों के हिसाब से दिन रात के 12 बजे पर शुरू होता है लेकिन हिंदू कैलेंडर के हिसाब से सूर्योदे पर सिर्फ यही नहीं, उन्होंने नहरू जी को ये भी कहा था कि उन्हें अपनी आजादी की स्पीच अभिजीत मुहूर्ट में रात के 11 बच के 51 मिनट से 12 बच के 49 मिनट एम के बीच ही देनी होगी इसमें एक और शर्थ ये भी थी कि नहरू जी को अपनी स्पीच रात 12 बजे तक खत्म कर देनी होगी जिसके बाद शंखनात किया जाएगा, जो एक नए देश के जन्म की गूंज दुनिया तक पहुंचाएगा आज हमारे देश को आजाद हुए और 60 साल हो गए इसलिए ये जानना हमारे लिए जरूरी है कि हमें 15 अगस्त 1947 को ही आजादी क्यों मिली आशा करते हैं कि भारत का स्वतंतरता दिवस आपके जीवन में भी धिर सारी खुशियां लेकर आए गजब पोस्ट की तरफ से स्वतंतरता दिवस की शिप कामनाई जय हिंद